सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 33 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है विज्ञान विषय से और इसमें हम एक बार फिर से समझ रहे हैं पाठ जंतुओं में जनन को। तो आज जंतुओं में जनन पाठ में से हम जिस टॉपिक पर इस वर्कशीट में चर्चा करेंगे वो है अलैंगिक जनन। जैसा कि आपको याद है कि पिछली वर्कशीट्स में हम लैंगिक जनन प्रक्रिया के बारे में सीख रहे थे, आज हम अलैंगिक के बारे में जानेंगे। सो, शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। आज हम जंतुओं में अलैंगिक जनन के बारे में जानेंगे। अब अलैंगिक जनन होता क्या है? जनन का वह प्रकार जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है अलैंगिक जनन कहलाता है, और जबकि इसके विपरीत लैंगिक जनन में दोनों ही जीव भाग लेते हैं, नर और मादा, है ना। लेकिन अलैंगिक जनन में केवल एक ही जीव भाग लेता है। इस प्रकार के जनन में संतान अपने जनक की प्रतिलिपि होती है, यानी संतान बिल्कुल अपने जनक के जैसे, यानी जो पेरेंट है बिल्कुल उसकी कॉपी ही होगी। उदाहरण के लिए हाइड्रा और यीस्ट में मुकुलन और अमीबा में द्विखंडन आदि। अब देखिए हाइड्रा में मुकुलन है क्या चीज, किस प्रक्रिया को हम मुकुलन कहते हैं, एक बार जान लेते हैं। हाइड्रा के शरीर पर एक या एक से अधिक उभार जैसी संरचनाएं उत्पन्न होती हैं जिन्हें मुकुल कहते हैं। देखिए मैं आपको यहाँ पर चित्र में भी दिखा रहा हूं, ये जो अभी हमने बात की कि उसके शरीर पर कुछ उभार जैसी संरचनाएं होती हैं जिन्हें मुकुल कहते हैं। ये मुकुल या उभार धीरे धीरे विकसित होते हैं। विकसित होकर यह मुकुल मातृ जीव से अलग हो जाते हैं और इस प्रकार एक नया जीव हाइड्रा बन जाता है। तो देखिए जैसे कि चित्र नंबर दो में दिखाया, ये धीरे धीरे विकसित हो रहे हैं और विकसित हो गए और फिर ये मातृ जीव से अलग हो जाते हैं और एक नया हाइड्रा यानी नया जीव बन जाता है। यीस्ट जैसे जीवों में यह उभार या मुकुल जनक जीव कोशिका से जुड़े ही रहते हैं। जैसा कि आपने हाइड्रा के केस में देखा कि वहां तो नया जीव अलग हो गया अपने जनक के शरीर से, लेकिन यीस्ट में ये जनक जीव कोशिका से जुड़े ही रहते हैं। हाइड्रा में मुकुल से नया जीव विकसित होता है, इसलिए इस प्रकार के अलैंगिक जनन को मुकुलन कहते हैं। अब आपको समझ में आया, क्योंकि हाइड्रा में मुकुल से नया जीव विकसित होता है ना, इसलिए इस प्रक्रिया को या इस टाइप को हम अलैंगिक जनन का मुकुलन प्रक्रिया कहते हैं, यानी इस अलैंगिक जनन को हम मुकुलन कहते हैं।
फिर अमीबा में द्विखंडन, द्विखंडन नाम से समझ में आ रहा है, दो भागों में बंटना। अमीबा एक कोशिक, एक कोशिकीय जीव है। याद रखना, अमीबा एक कोशिकीय जीव है जिसमें अलैंगिक जनन की क्रिया एक केंद्रक के दो केंद्रकों में विभाजित होने से शुरू होती है। तो देखिए, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं, चित्र बना हुआ है कि ये है अमीबा, और फिर इसमें क्या होता है, अलैंगिक जनन की क्रिया शुरुआत जब होती है तो एक केंद्रक जो है, ये एक केंद्रक जो है, यह वाला केंद्रक, ये दो में धीरे-धीरे विभाजित होना शुरू हो जाता है। फिर इसके बाद अमीबा कोशिका भी दो भागों में यानी दो कोशिकाओं में बंट जाती है, जिसके हर भाग में एक केंद्रक होता है। और आप ये तीसरा वाला जो चित्र देखेंगे, इससे समझ में आ जाएगा कि जब उसका विभाजन हो जाता है तो हर भाग में एक केंद्रक हो जाता है। अंत में एक अमीबा यानी जनक से दो संतति अमीबा बनते हैं, यानी एक जनक से, एक पेरेंट से दो संतानें बन जाती हैं, यानी दो अमीबा बन जाते हैं। ठीक है, ऐसा जनन जिसमें एक जीव विभाजित होकर दो जीव उत्पन्न करता है, द्विखंडन कहलाता है। अब आपको समझ में आया कि द्विखंडन किसे कहते हैं, यानी एक जीव जब विभाजित हो गया, बंट गया और दो जीव उत्पन्न करता है फिर वो, तो इसको हम द्विखंडन कहते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर पर। तो पहला प्रश्न है कि मुकुलन और द्विखंडन को परिभाषित करें। देखिए, अभी अभी हमने समझा भी है इन दोनों प्रक्रियाओं को। मुकुलन कहते हैं कि जीव के शरीर में उभार या कलिका निकल आती है, जो विकसित होकर अपने जनक से जुड़ जाते हैं या स्वतंत्र जीव बन जाते हैं। हाइड्रा में मुकुल द्वारा नए जीव का विकास होता है। इस प्रकार के अलैंगिक जनन को हम मुकुलन कहते हैं। और द्विखंडन क्या होता है? यह प्रक्रिया एक प्रकार का अलैंगिक जनन है जिसमें एक कोशिका दो भागों में विभाजित होकर दो नई कोशिकाएं बनाती है। इसमें आप कोशिका इस तरह से लिखिएगा, ऐसे लिखना है कोशिका। तो अब आपको समझ में आया कि मुकुलन और द्विखंडन में क्या अंतर होता है। फिर दूसरा प्रश्न है कि ऐसे जीवों के उदाहरण दें जहां मुकुलन और द्विखंडन को देखा जा सकता है। तो मुकुलन के माध्यम से प्रजनन करने वाले जीव कौन-कौन हो गए? हाइड्रा और यीस्ट। और द्विखंडन के द्वारा विखंडन के माध्यम से प्रजनन करने वाले जीव हैं बैक्टीरिया और अमीबा। फिर तीसरा प्रश्न है कि अलैंगिक जनन में नए जीव को जनक जीव की प्रतिलिपि क्यों कहा जाता है? देखिए, अलैंगिक प्रजनन प्रक्रिया के लिए केवल एक जनक की ही आवश्यकता होती है, यानी एक पेरेंट की आवश्यकता होती है, इसलिए उत्पन्न होने वाली संतान अपने जनक की सटीक प्रतिलिपि होती है, यानी एकदम बिल्कुल उसके जैसी।
फिर चौथा प्रश्न, अमीबा में द्विखंडन का चित्र सहित वर्णन कीजिए। तो अब देखिए, अमीबा में द्विखंडन भी लिखना है और उसका चित्र भी बनाना है। जैसे अमीबा एक कोशिकीय जीव है जिसमें अलैंगिक जनन की क्रिया एक केंद्रक के दो केंद्रकों में विभाजित होने से शुरू होती है, पहला स्टेप। इसके बाद अमीबा कोशिका भी दो कोशिकाओं में बढ़ जाती है जिसके हर भाग में एक केंद्रक होता है और अंत में एक अमीबा से दो संतति अमीबा बनते हैं। और इस प्रकार आप चित्र बना, बहुत आराम से चित्र बना सकते हैं, बहुत इजीली चित्र बना सकते हैं इसको। और फिर पांचवा और आखिरी प्रश्न, हाइड्रा में मुकुलन का चित्र सहित वर्णन कीजिए। अब देखिए कि हाइड्रा में मुकुलन होता कैसे है। तो देखो, हाइड्रा के शरीर पर एक या एक से अधिक उभार जैसी संरचनाएं उत्पन्न होती हैं जिन्हें मुकुल कहते हैं। फिर ये मुकुल या उभार धीरे-धीरे विकसित होते हैं। विकसित होकर यह मुकुल मातृ जीव से अलग हो जाते हैं और इस प्रकार एक नया जीव हाइड्रा बन जाता है और हाइड्रा में मुकुल से नया जीव विकसित होता है। तो इस तरीके से हाइड्रा में मुकुलन होता है, यानी पहले हाइड्रा के शरीर पर एक उभार जैसी संरचना उत्पन्न होती है, फिर धीरे-धीरे वो विकसित होती है। विकसित होने के बाद वो उस मातृ जीव से अलग हो जाता है और तब एक नया जीव हाइड्रा जो कि मैच्योर होता है वो बन जाता है। और इसलिए हाइड्रा में मुकुल से जो नया जीव बनता है विकसित होता है, तो इसलिए इस प्रक्रिया को मुकुलन कहते हैं। और फिर आप चित्र के द्वारा भी इसको दिखा सकते हैं कि, और ये चित्र बनाना भी बहुत आसान है और आपने उसकी अलग-अलग स्टेजेस बनानी है। जैसे पहले जनक हाइड्रा, फिर उसमें ये उभार होना शुरू होता है, ये उभार विकसित होता है और मुकुल बनता चला जाता है और फिर ये मात्र, अ, जो जीव है उससे अलग हो जाता है और एक नया हाइड्रा बन जाता है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस को हराना है ना, तो मास्क अवश्य लगा के रखिए और जब भी संभव हो और जब भी उपलब्ध हो इसका टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।